Welcome everyone दोस्तों, आज हम आपके लिए एक नया टॉपिक लेके आए हैं। दोस्तों, नया टॉपिक है पोषण अभियान टारगेट में जो रहता है पोषण वाटिका। इसमें आज हम बात करेंगे ये आंगनबाड़ी सेंटर्स में या फिर आईसीडीएस में मेन इम्पॉर्टेंट है इसमें मीन्स कि ये इम्पॉर्टेंट स्कीम है पोषण अभियान या पोषण वाटिका। तो दोस्तों, आज का हमारा जो टॉपिक है इस पर ही है। इसमें कौन जो कैटेगरी है, जो कौन से स्पेसिफिक टारगेट ग्रुप जो है उनको देखा जाता है, वो रहते हैं चिल्ड्रन जिनकी एज ज़ीरो से सिक्स ईयर है, या एडोलेसेंट गर्ल्स है, या फिर प्रेगनेंट वुमन और लैक्टेटिंग मदर है। इनको जो लेडीज़ प्रेग्नेंट है या फिर जिनका मीन्स कि शिशु ने जन्म ले लिया है और मदर जो है वो बच्चे को दूध देती हैं, लैक्टेटिंग मदर, उनके लिए है। तो दोस्तों, आप बने रहिए हमारे साथ। तो दोस्तों, पोषण अभियान टारगेट जो है, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने लॉन्च किया है पोषण अभियान 8 मार्च 2018 को ये मीन्स की अभियान जो है स्टार्ट हुआ था। इसके एम का, इस मीन्स की अभियान का एम यही था, the aim was to address problem, जो प्रॉब्लम जो है उसको एड्रेस करना है कि इंडिया में माल न्यूट्रिशन मीन्स की पूरा पोषण नहीं मिलना, उस प्रॉब्लम को दूर करने के लिए पोषण अभियान टारगेट जो है वो स्टार्ट हुआ था। इसका एम यही है कि प्रॉब्लम को दूर करना है, प्रॉब्लम को एड्रेस करना है। कौन सी प्रॉब्लम? माल न्यूट्रिशन की, जो पूरा पोषण नहीं मिलना। अब पूरा पोषण किन को ज़्यादा ज़रूरी चाहिए होता है? वो चाहिए होता है चिल्ड्रन को, जो बच्चे जीरो से छः साल में हैं, छः जीरो से सिक्स ईयर के बीच में, एडोलेसेंट गर्ल्स और प्रेग्नेंट वुमन और लैक्टेटिंग मदर। तो दोस्तों, जो गोल है पोषण अभियान ये अचीव करता है, इम्प्रूवमेंट लाता है न्यूट्रिशनल स्टेटस इन तीनों के, ठीक है। चिल्ड्रन जो जो जीरो से छः साल के हैं, एडोलेसेंट गर्ल या प्रेग्नेंट वुमन और लैक्टेटिंग मदर जो है, इनकी न्यूट्रिशन स्टेटस में इम्प्रूवमेंट लाने के लिए ये अभियान जो है स्टार्ट हुआ है। पोषण अभियान में टारगेट अगर बात करें, पहले उन्होंने बोला है reduce stunting in children zero से six years of age, means कि टू परसेंट पी ए रहेगा इसका, ठीक है, पोषण अभियान में रहेगा। रिड्यूस अंडरवेट, जो अंडरवेट कैंडिडेट हैं मीन्स कि बच्चे हैं जीरो से छः साल के बीच में, तो उनको poshanabhiyan टू परसेंट रखा गया है। और रिड्यूस एनीमिया, ब्लड की कमी होना अमंग वुमन और एडोलेसेंट गर्ल जिनकी एज फिफ्टीन से फोर्टी नाइन ईयर्स है, उनको थ्री परसेंट मीन पोषण अभियान में रखा गया है। और reduce anaemia among young children, इसमें यंग चिल्ड्रन आते हैं और सिक्स से फिफ्टी नाइन मंथ के हैं, जो से छः से फिफ्टी नाइन मंथ मीन्स कि वो जो छः महीने से फिफ्टी नाइन में सिक्सटी मंथ तक जो बच्चे हैं वो उनके अंदर जो एनीमिया की प्रॉब्लम को कम करने के लिए थ्री परसेंट poshanabhiyan में टारगेट रखा गया है। और इसके बाद रिड्यूस लो बर्थ वेट, कि जैसे ही बच्चे का जन्म होता है उनका वेट कम होता है, उस पर भी टू परसेंट poshanabhiyan में टारगेट रखा गया है। Poshan Abhiyan improvement in target, as per the report जो यूएन की 2020 की डेवलपमेंट प्रोग्राम, इसमें चार्टिंग आउट किया है पाथवे मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी के। As per the report India ने अचीव किया है S D I G reduce poverty twenty five point one percent in दो हज़ार पाँच, और इसके बाद और कम की है poverty twenty seven point nine percent in two thousand fifteen से सिक्सटीन के बीच में। नो जो गवर्नमेंट है अब वो हाई प्रायोरिटी दे रही है कि माल न्यूट्रिशन जो पूरा पोषण नहीं मिलना है, इसको एक सीरियस देखा जा रहा है और सीरियस एफर्ट लगाए जा रहे हैं इस प्रॉब्लम को दूर करने के लिए। मिशन पोषण 2.0 जी भी एक इंटीग्रेटेड ग्रुप सपोर्ट प्रोग्राम है जो 2021-22 के बजट में स्टार्ट हुआ था सारे स्टेट्स और यूटीज़ में, क्या करने के लिए, न्यूट्रिशन कंटेंट को स्ट्रेंथन करने के लिए। इसके बाद बात करें दोस्तों, अभी हमने जो पहले पढ़ा था कि S D G, S D G का मतलब है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जो रखे गए थे, जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है उनका टारगेट जो रखा गया था मीन्स कि दो हज़ार पाँच तक की पॉवर्टी को कम करना है fifty five point one percent, और 2015 से 16 के बीच में जो टारगेट था सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल में जो पॉवर्टी को कम करने का वो twenty seven point nine percent था। इसके अलावा पोषण मिशन जो टू पॉइंट जीरो है ये क्या है? As per the report of the Press Information Bureau 2022, Ministry of Women और चाइल्ड डेवलपमेंट ये इशू कर रही है न्यू गाइडलाइन रिगार्डिंग इम्प्लीमेंट करना है सक्षम आंगनबाड़ी। कौन सा? एक सक्षम आंगनबाड़ी और एक पोषण 2.0 जो प्रोग्राम अप्रूव कर रही है फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन 2021 और 22 से लेके 2025-26 तक। मैं दोबारा बता दूं, जो रिपोर्ट आई है प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो 2022 की, इन्होंने गाइडलाइन में यही रखा है कि इम्प्लीमेंट क्या करना है, सक्षम आंगनबाड़ी, सक्षम आंगनबाड़ी और पोषण 2.0 जो स्कीम है फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन में ये टारगेट में रखा है 21-22 से लेकर 25-26 के बीच में। अब ऑब्जेक्टिव क्या है पोषण 2.0 का, इसमें यही है कि कंट्रीब्यूट करना है ह्यूमन डेवलपमेंट को, ह्यूमन कैपिटल डेवलपमेंट को कंट्री में, न्यूट्रिशन अवेयरनेस लानी है, अच्छी हैबिट लानी है कि अच्छा खाना खाएं, अच्छी सेल्थ सेहत के लिए एड्रेस करना है न्यूट्रिशन जो डेफिशिएंसी आ रही है, प्रॉब्लम आ रही है न्यूट्रिशन में, उसको मीन्स एक चैलेंज की तरह उसको देखना है। इसके अलावा पोषण 2.0 मिशन जो है ये एक मैटरनल न्यूट्रिशन इन्फेंट और यंग चिल्ड्रन के बीच में फीडिंग नॉर्म को रखा जा रहा है। मीन्स का फोकस ये है कि मैटरनल जो लेडीज़ जो है, जो प्रेग्नेंट हैं, उनकी न्यूट्रिशन, जो छोटा बच्चा जो एक साल से कम है उन वो इन्फेंट हो गया तो उनकी न्यूट्रिशन, और यंग चाइल्ड उनके बीच में खाने की मीन्स की न्यूट्रिशन ये भी रखी गई है। ये मेन मीन्स की टारगेट एरिया है आयुष प्रैक्टिस में। और ये रिड्यूसिंग स्टंट एंड एनीमिया की प्रॉब्लम पोषण ट्रैकर को जो सपोर्ट करती है, इसमें ये रखा गया। पोषण ट्रैकर क्या है? पोषण ट्रैकर बोलेंगे, what is Poshan tracker? एक new robust ICT centralised data system जो लिंक कर रहा है आरसीएच पोर्टल को अनमोल के साथ। मिनिस्ट्री ऑफ वुमन और चाइल्ड डेवलपमेंट की तरफ से ये पोषण ट्रैकर जो है आया है। पोषण ट्रैकर प्रोवाइड करता है एक होलिस्टिक व्यू आंगनबाड़ी सेंटर को और रियल टाइम मॉनिटरिंग जो ट्रैक करता है सारे आंगनबाड़ी सेंटर को और आंगनबाड़ी वर्कर को और उनकी बेनिफिशरीज़ को। जो पोषण अभियान है ये क्रिएट कर रहा है एक यूनिवर्स अराउंड पोषण ट्रैकर, जिसमें प्रेग्नेंट वुमन, लैक्टेटिंग मदर भी आती हैं और चिल्ड्रन जो है जीरो से छः ईयर के बीच में जो रहते हैं वो आते हैं, और एडोलेसेंट गर्ल भी। जैसे एडोलेसेंट गर्ल के लिए हमारे अलग से वीडियो बनाई थी। तो एट द सेंटर, इस सेंटर पर यूनिवर्स आंगनबाड़ी वर्कर जो हैं ये असिस्ट करेंगे, आंगनबाड़ी हेल्थ देखेंगी all the working cause to make India, जिससे सारी जो पूरा इंडिया मल्टी माल न्यूट्रिशन की जो प्रॉब्लम है उससे फ्री हो जाए। पोषण ट्रैकर जो है ये आंगनबाड़ी वर्कर प्रोवाइड करेगा possible intervention to the beneficiary. जो प्रोग्रेस रहेगी कि C D P O D P O में सुपरवाइजर जो है मंथली इनको देखेगा, डेली और मंथली बेसिस पर पोषण ट्रैकर को सारी इन्फॉर्मेशन देगा। पोषण ट्रैकर के बेनिफिट क्या है, ये हेल्प करता है वर्किंग ग्रुप को कि वो हैंडल करेंगे हर एक काम को आसानी से, और इससे मदद मिलेगी, हम रजिस्टर कर पाएंगे बेनिफिशरी को वो प्रॉपर मॉनिटरिंग के साथ, और ये आइडेंटिफाई करेगा एस एम चिल्ड्रन ईजिली और प्रोवाइड करेगा proper treatment on time. S M हो गया जिनको अनीमिया की प्रॉब्लम है, जिनको पूरा पोषण नहीं मिल रहा, उनके ट्रीटमेंट के लिए। पोषण ट्रैकर फुलफिल करेगा एम सही पोषण देश रोशन। तो आप देख सकते हैं पोषण ट्रैकर का मेन एम यही था कि सही पोषण, अगर हम सही उसको न्यूट्रिशन देंगे तो इसी से देश भी आगे बढ़ेगा। पोषण ट्रैकर हेल्प कर रहा है, रिड्यूस कर रहा है बर्डन। मैनुअली जो रजिस्टर मेंटेन किए जाते हैं उसको छोड़ के ये ऑनलाइन जो है एक पोर्टल बना हुआ है तो उसमें ही इसको देखा जाएगा। No carrying out the work through one application से it help to check nutrition station, nutritional level का स्टेटस बच्चे को, बच्चे का वो देखा जाएगा, और ऑटोमेटिकली वेदर नॉर्मल, स्टंटेड या अंडरवेट कोई भी कैटेगरी के जो प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है, पूरे न्यूट्रिशन नहीं दिया जा रहा है, उससे कैंडिडेट जो है नॉर्मल हो रहा है या स्टंटेड हो रहा है या अंडर वेट हो रहा है, उसको भी चेक किया जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो। Thank you.